प्रिय दर्शकों, brahma muhurta kya hai, इसकी असली सच्चाई जानें। brahma muhurta का ये मतलब बिल्कुल नहीं होता। brahma muhurta में कितने बजे उठना चाहिए? brahma muhurta में स्नान करने के क्या फायदे हैं? brahma muhurta का क्या मंत्र है? brahma muhurta में पूजा कैसे करें? brahma muhurta के रहस्य से जुड़े पूछे जाने वाले सारे सवालों का जवाब आपको इसी में मिल जाएगा। दर्शकों, आपको शुरुआत में ये बातें कड़वी जरूर लगेगी, लेकिन अगर आप इसे अंत तक सुनोगे तो आपके मन में जितने सवाल हैं उस हर सवाल का जवाब इसी में मिल जाएगा। तो दर्शकों, यह वीडियो ध्यान से और अंत तक जरूर सुने और सच्चे दिल से कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। प्रिय दर्शकों, यदि आप brahma muhurta में उठने के उन चमत्कारिक लाभों को देखना चाहते हैं जो कभी भी एक आम इंसान को नहीं मिलते, तो आपको brahma muhurta का रहस्य क्या है इसे जरूर समझना चाहिए। brahma muhurta का वर्णन अनेक शास्त्रों में देखने को मिलता है। माना जाता है यह ऐसा का समय बिंदु है जिसमें उठने से मनुष्य का सौंदर्य बढ़ता है, उसकी बुद्धि का विकास होता है और वह ध्यान की उस अवस्था में पहुंच जाता है जहां पहुंचकर उसे असीम शांति मिलती है। अब ये बात तो सीधी सी है कि brahma muhurta में जगने पर वातावरण में चारों तरफ शांति होती है, पर अनेक विद्वानों पंडितों की माने तो यह समय विशेष इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इस समय आपका परमात्मा से मिलन होता है। जी हाँ, brahma muhurta को लेकर लोगों के बीच कई तरह के भ्रम भी फैले हुए हैं। तो आइए जरा विस्तार से समझते हैं कि brahma muhurta kya hai. दर्शकों, शास्त्रों में विशेषकर उपनिषदों में ब्रह्मा शब्द का मतलब सत्य होता है, जबकि मुहूर्त का अर्थ विशेष समय से होता है। आथ जब एक व्यक्ति अपना समय सत्य को समर्पित कर देता है तो उसी का समय को brahma muhurta कहकर संबोधित किया जाता है। याद रखें, परमात्मा का ही दूसरा नाम सत्य है। तो जो व्यक्ति सत्य के पथ पर चल रहा है, सच्चाई के सामने सर झुकाकर उसे स्वीकार कर रहा है, जान लीजिए वो परमात्मा का भक्त है। दर्शकों, brahma muhurta का ये मतलब बिल्कुल नहीं होता। brahma muhurta किसी खास ध्यान विधि, योगा और तमाम तरह के जादुई अनुभवों का नाम नहीं है। जैसा कि समाज में लोगों के बीच brahma muhurta को लेकर धारणा देखने को मिलती है। brahma muhurta न तो हमें खास तरह के अनुभव दे सकता है, न ही इससे हम अलौकिक शक्तियां पा सकते हैं।
अब प्रश्न है, फिर क्या लाभ हुआ brahma muhurta का? ये समझने के लिए आपको फिर से brahma muhurta का सच्चा अर्थ जानना होगा। जो समय सत्य की सेवा में, सत्य को जानने में लगाया गया हो, वो brahma muhurta होता है। और ये समय कास इसलिए है क्योंकि इंसान के दुखों को हटाकर उसे आनंदित जीवन जीने में सच्चाई काम आती है। उदाहरण के लिए आप किसी सत्संग में जाते हैं जहां bhagwatgeeta, उपनिषद, गुरुवाणी जैसे ग्रंथों का पाठ होता है। इन ग्रंथों को समझने पर आपको मालूम होता है कि ऋषि मुनि, संत ज्ञानी हमें बता गए कैसी जिंदगी जीनी चाहिए और हम जी कैसे रहे हैं। आपको पता चल गया कि आपकी लाइफ में जो टेंशन है उसका कारण क्या है और साथ ही आपको समस्या का समाधान भी मिल गया। तो सोचिए, जब एक घंटे का सत्संग आपकी पूरी जिंदगी का हाल बदल सकता है, तो फिर जो व्यक्ति रोजाना सत्य की सेवा में कर्म करता है, बताइए उसका जीवन कितना आनंद से भरा होगा। इसलिए कहा जाता है कि जहां कहीं भी सच्चाई दिखाई दे, जान लेना वो समय आपके लिए brahma muhurta हो गया। brahma muhurta को अक्सर किसी का समय से जोड़कर देखा जाता है। लोगों की दृष्टि में सूरज उगने से ठीक डेढ़ घंटे पहले का समय brahma muhurta होता है और इस समय उठना बेहद फायदेमंद होता है। तो दर्शकों, आइए जानते हैं इस बात में कितनी हकीकत है। देखिए, अगर आपने ऊपर brahma muhurta को समझा होगा तो आप जान गए होंगे कि brahma muhurta का घड़ी की टिक टिक से कुछ विशेष संबंध नहीं है। जो समय आपको समझदारी, सच्चाई की तरफ ले जाए, वही समय brahma muhurta। पर अब सवाल है कि फिर सुबह के समय को ही brahma muhurta से ही जोड़कर देखा गया, रात के समय को क्यों नहीं? देखिए, आज की भांति प्राचीन काल में भी सुबह का समय किसी भी विषय पर ध्यान केंद्रित करने के लिए लाभदायी था। सुबह के समय ऋषि मुनि बैठकर परमात्मा का ध्यान करते थे। आप कह सकते हैं कि सत्य की वार्ता करते थे, क्योंकि पर्यावरण और मन के लिए यह समय अनुकूल था। इस तरह बाद में आम लोग भी अपने अस्त व्यस्त जीवन से थोड़ा ध्यान हटाकर अपने दुखों और बंधनों से मुक्ति के लिए परमात्मा में लीन हो सके, इस उद्देश्य से brahma muhurta नामक विधि इजाद की गई, जिसका आज भी लोग पालन करते हैं। पर समाज में लोग अपनी बुद्धि का प्रयोग करने की बजाय कोई कार्य इसीलिए करते हैं क्योंकि समाज में वैसा सभी करते हैं।
उसी तरह brahma muhurta में यदि किसी को ध्यान की विधि करते देखा गया तो बाकी लोग भी brahma muhurta का वास्तविक अर्थ समझे बिना सुबह उठने लगे और आंख बंद कर ध्यान करने लगे। और यह चलता रहा, चलता रहा। आज आलम यह है कि brahma muhurta के बारे में कई तरह के झूठ और मनगढ़ंत कहानियां रची जा चुकी हैं और लोग इसके नाम पर ठगे जा रहे हैं। कोई तथाकथित गुरु कहता है, brahma muhurta में उठकर ये विधि रोजाना करो, आपको दिव्य ज्ञान मिलेगा, आपका चेहरा चमकेगा, आपके ज्ञान की प्रशंसा होगी। दर्शकों, अब यह सुनकर इंसान ठंड के दिनों में चार बजे उठकर किसी मंदिर में जाकर एक पतली सी बनियान में ध्यान की अवस्था में बैठ गया है। अब भीतर से उसके यही आ रहा है कि किसी तरह एक घंटा बीते और मैं उठ के यहां से चलूं। तो बताइए, ये उसने परमात्मा का ध्यान किया या उसे अपने ही शरीर का ध्यान था? यह समझना जरूरी है कि परमात्मा का ध्यान करने का यह अर्थ नहीं है कि आप सुबह उठे और आंख बंद करके परमात्मा को याद करें। नहीं, बल्कि ब्रह्मा यानी सच्चाई को जानना ही brahma muhurta होता है। अब यदि कोई सच्चा गुरु आपको रात के बारह बजे भी कृष्ण का, रामायण का पाठ कराता है, जिसे पढ़कर आपको अपनी नामसजी का पता चलता है और आप राम की भांति सच्चा जीवन जीने के लिए प्रेरित होते हैं, तो यही समय brahma muhurta हो गया, क्योंकि इसी समय ब्रह्मा की बात हुई। प्रिय दर्शकों, उम्मीद है यह समझने के बाद आपको brahma muhurta का रहस्य मालूम हो गया होगा। बहुत लोगों का सवाल है कि brahma muhurta में कितने बजे उठना चाहिए। दर्शकों, घड़ी के मुताबिक brahma muhurta का कोई विशिष्ट समय नहीं है। brahma muhurta की खास बात है कि इंसान समय के पार निकल जाता है, यानी उसे अब समय की चिंता नहीं करनी पड़ती। इसे आप इस तरह समझिए कि यदि सुबह तीन बजे उठकर रामायण, bhagwatgeeta जैसे ग्रंथों का पाठ करते हैं और आपको मालूम होता है कि आपके और राम के जीवन के बीच कितनी दूरी है, तो समझ लीजिए यही समय जिसने आपको आपकी हकीकत के करीब आने का मौका दिया, यही brahma muhurta है। तो इससे ये बात सामने निकल कर आती है कि दिन के चौबीस घंटों में से जिस पल आपको अपनी सच्चाई दिखे, जान लेना वो brahma muhurta है। आप पूछते हैं कि brahma muhurta में स्नान करने के क्या फायदे हैं? अगर स्नान करने से आपको सत्य के मार्ग में चलने में सहायता मिलती हो तो brahma muhurta में स्नान करना लाभदायी है। पर यदि आप सत्य के साधक नहीं है, आपको जीवन में सच्चाई, शांति से ज्यादा प्रिय अपनी इच्छाएं लगती हैं, और आप सिर्फ brahma muhurta में स्नान इसीलिए करना चाहते हैं ताकि आपकी कोई मनोकामना पूरी हो जाए, तो यह महज एक अंधविश्वास है। ऐसा करके आप अपना समय और ऊर्जा दोनों बर्बाद कर रहे हैं। लेकिन इसके विपरीत अगर सुबह चार बजे सत्संग है या फिर सुबह चार बजे आप bhagwatgeeta पढ़कर कृष्ण की सीख लेकर अपने दिन की शुरुआत करते हैं, तो सुबह उठकर नहाना बिल्कुल परमात्मा को पाने में सहायक साबित होगा। पर यदि अधिकांश लोगों की तरह आपका लक्ष्य कृष्ण को पाना नहीं, सत्य को पाना नहीं, बल्कि सुबह स्नान करके अपनी इच्छा पूर्ति करना है, तो फिर उसका कोई लाभ नहीं है। ये एक छल है जो आप अपने साथ कर रहे हैं। अक्सर लोग पूछते हैं, brahma muhurta का मंत्र क्या है? brahma muhurta किसी मंत्र जाप या विशेष तरह की विधि अपनाने का नाम नहीं है। कोई कहे मैं सुबह brahma muhurta में शिव जी या हनुमान जी का कोई मंत्र जाप करता हूँ, हनुमान चालीसा पढ़ता हूँ ताकि मुझे कोई दिव्य अनुभव हो, तो आपको सच्चाई जानकार हैरानी होगी कि यह सब छलावा है। जी हाँ, ठीक उसी तरह जैसे कोई बीस वर्षों से सुबह चार बजे उठकर हनुमान चालीसा पढ़े और उसके बावजूद उसके जीवन में बेचैनी, डर, लोभ, लालच आपको दिखाई दे, तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये तो बड़ा धार्मिक इंसान है जो हर मौसम में नियम कायदे नहीं तोड़ता। पर जब आप उस इंसान की जिंदगी के और करीब आएंगे तो आप पाएंगे ये इंसान एक व्यापारी है जो दो घंटे सुबह ध्यान के बाद अपने काम धंधे में बैठ जाता है और फिर पूरा दिन यही कोशिश करता है किसी तरह लाभ कमा लूं, और अपने फायदे के लिए यह दूसरे का शोषण करने के लिए भी तैयार रहता है। यह वैसे तो बड़ा धार्मिक है, लेकिन इसके काम को, भोजन को, संगति को देखकर इसकी इच्छाओं को जानकार लगता है ये तो राक्षस इंसान है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि क्यों वो जिंदगी भर brahma muhurta में उठने के बावजूद भी परेशान है। शांति, आनंद इतनी सस्ती चीज नहीं है, वो भी उन्हीं को मिलते हैं जो अपना पूरा दिन सही तरह से जीने का चुनाव करते हैं और इस तरह उनका जीवन ही खुशहाल होता जाता है। कोई पूछता है, brahma muhurta में पूजा कैसे करें? हम अक्सर जैसा जीवन जीते हैं उसमें डर होता है, तनाव, बेचैनी, आलस्य, लोभ शामिल होता है।
आथ brahma muhurta हमें ये संदेश देता है कि तुम जैसा घटिया जीवन जी रहे हो, जितनी यातनाएं कष्ट झेल रहे हो, तुम उससे बेहतर जीवन जी सकते हो। तुम आनंद शांति के अधिकारी हो और बिना उसे पाए तुम्हें चैन कैसे मिलेगा? पर हमें लगता है वो आनंद और शांति हमें brahma muhurta में ध्यान करने या कोई मंत्र जाप करने से मिल जाएगा, पर ऐसा होता नहीं है। जिसको आजादी चाहिए, जिसे शांति से प्रेम है, उसका सही जीवन जीना बेहद जरूरी है। जीवन का सच जानकर सही जिंदगी जीना ही brahma muhurta में पूजा करने के समान है। इसकी बजाय यदि कोई व्यक्ति राम को चार बजे उठकर पूजता है पर उसकी लाइफ में सच्चाई का कोई स्थान नहीं है, तो जान लीजिए brahma muhurta में उसकी ये पूजा सफल नहीं मानी जाएगी। brahma muhurta में क्या नहीं करना चाहिए? हर वह काम जिसे करने से आप सच्चाई से दूर चले जाएं, आपका मन सत्य से अधिक झूठ को स्थान देने लगे, तो जान लेना brahma muhurta में ये चीजें करनी शुभ नहीं है। इससे आपकी जिंदगी में घोर कष्ट आएगा। brahma muhurta में क्या खास है? brahma muhurta माने वो खास समय जब आपके लिए सत्य सर्वाधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। सत्य को परमपिता भी कहा गया है। आथ जो व्यक्ति सच जानकर सत्य पर चलने लगा है, जान लीजिए उसका जीवन बेहतर होने लगा है। brahma muhurta में उठने से क्या फल मिलता है? एक व्यक्ति जिसकी आंखें खुल गई, जिसे अपने जीवन की हकीकत मालूम हो गई, उस व्यक्ति को अब किसी तरह का फल पाने की चिंता नहीं रह जाती। सुबह brahma muhurta कितने बजे शुरू होता है? brahma muhurta का संबंध दीवार में समय दिखाने वाली घड़ी से नहीं, अपितु इंसान से है। मनुष्य के जीवन का वो समय जब उसे सत्य का बोध होने लगे, तभी से brahma muhurta की शुरुआत हो जाती है। साढ़े तीन बजे से तीन चालीस बजे तक क्या होता है? इस बीच वातावरण शांत रहता है, मधुर हवा चलती है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि इस समय में कोई दैवीय चमत्कार होते हैं। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो प्रिय दर्शकों, इस वीडियो को सुनकर brahma muhurta का रहस्य क्या है अब आप भली भांति समझ चुके होंगे। तो दर्शकों, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं। धन्यवाद।